हत्या के आरोब में मांचित दो अभ्यूक्तों को सहजनवा पुलिस ने ग्रिफ्तार किया है पकड़े गए दोनों यूवकों ने धोके से खाने की वस्तु में नशीला पदार्त मिलाकर एक वेक्ति की हत्या कर दी थी और फरार हो गयते ग्रिफ्तार अभ्यूक्तों में आज हजार रूपिय नगत बरामत किया है इस समझ में गुरफ पूनीव से बात करते वे स्पीनार्थ अरविंद कुमार पांडे ने बताया कि अधिन के जैकुसुन बलाये थे इन लोगों को ही मुलाकात हुई जीन लोगों सुर्दाची का बलाये थे पंदर दीन के पहले बलाये थे हो है उसको पंदर दीन के बाद अधिन भीनाये दोबारा देन लोगों को साथ गय आपर नभी किनारे रहे ऐब शेये लोग थे तो उसी राव समय गया थे हम को मालू ने उगा कम हम गया है अच्छा मालू ने जाए कुछन है इन से कैसे इन्मों का संबन नटे से कुमको पता चलोगी यह लोगा है उने पाइली मुलागा का हुई तुमारी इन से हाँ पहनी पंदर दिन पहले तुमारी इन से पाली यह साहजनवत अंतरगत ग्राम सिसे में नदी किनारे एक व्यक्ति की डेड़ वाड़ी मेली थी साथ तारीख को उसके प्यम कराया गया तो यह सपस्ट हुआ कि मिर्तुत इसकी हत्यकारित की गई इस विसे में जब चान बीन की गई तो मिर्तक की परिवार आलों ने तीन ब कराया था उसमें दो व्यक्ति जो है आपके सामने पकड़े गया है पराग यादव है और दूसरे व्यक्ति हैं यह धरमवीर सिंग जो पीली भितनिवासी अब तक जो है भी विचना से प्रतंदेश्टे यह प्रकास में है कि जमीन से धन निकालने के नाम पर पराग ने दो तांत्रिकों को यहां बुलवाया था नदी किनारी लोगद्वरा कुछ अनुष्ठान किया गया जिसमें मिटक और अन्य तीन व्यक्तियों को इनके द्वरा जहे वो दिया गया मलाही में जहें नशीला पदार था उसी क्रम में जो है दो व्यक्ति दूजाज सही सला अले चरम और दनवीर पलाईत हो गया इनको जहें इंस्पेक्टर सहजनों ने गिरफतार किया है बागी अव्यक्ति गिरफतारी करवाई कि जाने है दो